Becoming attached by robert karen. जिंदगी का पहला रिश्ता कैसे हमारे प्यार करने की क्षमता पर असर डालता है। पिछले कुछ दशकों में मनोविज्ञान के क्षेत्र में बहुत बढ़ोतरी हुई है, जिससे बच्चों की देखभाल को लेकर के बहुत सी विवादित बातें सामने आई हैं। इन बातों पर विश्वास करना एक बहुत ही मुश्किल काम है। आने वाले सबक में आप बच्चों के साथ अपने रिश्तों को एक मनोवैज्ञानिक नजर से देखेंगे और इन सबक में दुनिया के सबसे अच्छे मनोवैज्ञानिकों ने बच्चों पर की गई स्टडी के नतीजों को समझाया है। इसे पढ़कर के आप सीखेंगे कि बच्चों और उनकी देखभाल करने वालों के बीच में संबंधों का उन पर क्या असर पड़ता है, जिससे कि आप अपने बच्चे को समझ करके उसे एक अच्छी परवरिश दे सकेंगे। और आप सीखेंगे कि अपने पेरेंट्स से हमारे संबंधों का, हमारे बच्चों से हमारे संबंधों पर क्या असर पड़ता है। अपने बच्चे से कुछ दिन दूर रहने से कैसे उन पर बुरा असर पड़ता है। पेरेंट्स और उनके बच्चों के बीच रिश्तों को कैसे अलग-अलग भागों में बांटा जा सकता है। पहला सबक, बच्चों और उनके पेरेंट्स या दूसरे देखभाल करने वालों के बीच रिश्ते को अटैचमेंट कहते हैं। ज्यादातर लोगों के बचपन की यादों में सिर्फ वही शख्स होता है जिसने बचपन में उनकी देखभाल की थी। ज्यादातर लोगों की देखभाल उनकी माँ करती है। बच्चों और उनकी देखभाल करने वालों के बीच इस खास रिश्ते को अटैचमेंट कहते हैं। अटैचमेंट का रिश्ता बच्चों की जिंदगी के पहले साल से ही शुरू हो जाता है, क्योंकि छोटे बच्चे खुद से अपनी देखभाल नहीं कर सकते, इसीलिए इस रिश्ते की उन्हें बहुत जरूरत होती है। जिंदगी के पहले कुछ हफ्तों में बच्चे किसी को नहीं पहचानते और धीरे-धीरे वो चेहरों को पहचानने और उनमें अंतर करना सीखते हैं। अटैचमेंट की शुरुआत तब होती है जब बच्चे अपनी देखभाल करने वाले के पास नहीं होने पर दुखी हो जाते हैं। बंदरों पर की गई एक स्टडी में ये पाया गया है कि बच्चों के लिए खाने से ज्यादा जरूरी उनकी देखभाल और अटैचमेंट होती है। इस स्टडी में एक बंदर के बच्चे को उसकी मां से अलग करके एक पिंजरे में रख दिया गया, जिसमें दो नकली बंदर थे। एक बंदर को मुलायम कपड़े से लपेटा गया, जबकि दूसरे में दूध के लिए एक निप्पल लगाई गई। तो ऐसा करने पर यह पाया गया कि बंदर का बच्चा ज्यादातर समय उस मुलायम कपड़े वाले बंदर के साथ बिताता था और निप्पल वाले बंदर के पास सिर्फ दूध पीने ही जाता था। तो अटैचमेंट एक ऐसा रिश्ता है जिसे हर किसी ने महसूस किया है, पर इसे लेकर के बहुत सी विवादित बातें भी हैं जिसे मानने वाले लोग पेरेंट्स को इसमें ढकेलते रहते हैं। तो आने वाले सबक में हम इन सभी बातों पर एक नजर डालेंगे। दूसरा सबक, अपने वातावरण को समझते वक्त अपनी माँ के पास होने पर बच्चे सुरक्षित महसूस करते हैं। बचपन में किसी चीज से डरने पर हम सीधा अपनी माँ के पास ही जाते थे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अपनी माँ के पास रहने पर बच्चे सुरक्षित महसूस करते हैं।
बच्चे जब चार पैरों पर चलना शुरू करते हैं तो वो अपने वातावरण को समझने की कोशिश करने लगते हैं। वो चल फिर करके अपने आसपास की चीजों को देखते हैं और समझते हैं। पर जैसे ही वो अपनी माँ या अपनी देखभाल करने वाले से दूर होते हैं तो वो रोने लगते हैं। अपनी माँ के पास होने पर उन्हें अच्छा लगता है। बंदरों पर की गई स्टडी से हमें बहुत सारी बातें पता चलती है। एक और एक्सपेरिमेंट में एक बंदर के बच्चे को एक पिंजरे में वायर से बनाए गए नकली बंदर के साथ रखा गया और दूसरे बच्चे को अकेले एक पिंजरे में बंद कर दिया गया। जिस बंदर को अकेले रखा गया, वो एक कोने में डर करके बैठा रहता था और रोता था। जिस बंदर को उसकी नकली माँ के साथ रखा गया, वो शुरुआत में डर रहा था, पर जल्दी ही वो अपनी माँ को छोड़कर पिंजरे में घूमने लगा। अपनी माँ के पास होने पर वो सुरक्षित महसूस करता था। चार पैरों पर चलने वाले बच्चों के साथ भी यही होता है, पर कभी-कभी वो अपने पेरेंट्स को छोड़कर के भीड़ के पास भागते हैं। तो रिसर्च करने वाले लोग इसे नेगेटिव अटेंशन सीकिंग कहते हैं। ऐसा करने पर बच्चे ये देखना चाहते हैं कि उनकी सुरक्षा की सीमा क्या है। इससे उन्हें ये पता चलता है कि अपनी माँ से कितना दूर होने पर उन्हें खतरा हो सकता है। तीसरा सबक, अपनी माँ से दूर होने पर बच्चे को परेशानियां होती है। जी हाँ, सोचिए अगर आपका बच्चा बीमार हो और आपको उससे मिलने ना दिया जाए। कुछ दशक पहले एक्चुअली डॉक्टर्स बच्चों को उनके पेरेंट्स से इन्फेक्शन के खतरे की वजह से मिलने नहीं देते थे और आज ऐसा नहीं होता, क्योंकि इससे बहुत सारी परेशानियां होती थी। James Robertson mother child separation के ऊपर रिसर्च करने वाले लोगों में से एक है। उन्होंने इन परेशानियों को समझ करके अस्पतालों को अपनी पॉलिसी को बदलने पर मजबूर किया ताकि पेरेंट्स अपने बच्चों से मिल सके। अस्पतालों को ये बातें समझाने के लिए उन्होंने बहुत सारी फिल्में बनाई। एक फिल्म में एक दो साल की लड़की को उसके पेरेंट्स से सिर्फ आठ दिनों तक अलग रखा गया। उसके पेरेंट्स को उससे सिर्फ 45 मिनट तक ही मिलने दिया जाता था। इसकी वजह से उसके व्यवहार में बहुत सारे बदलाव आए। वो खुश रहने वाली लड़की उदास रहने लगी। शुरुआत के कुछ दिनों में वो लगातार रोती थी और फिर वो अपने पेरेंट्स को अनदेखा करने लगी। इसके बाद वो बेचैनी और चिड़चिड़ेपन से जूझने लगी। तो छोटे बच्चे ये नहीं समझ पाते हैं कि उन्हें सिर्फ थोड़ी ही देर के लिए अलग किया गया है। अगर बच्चों को ज्यादा दिन तक हॉस्पिटल में अपने पेरेंट्स से दूर रखा जाता है तो वो अपने पेरेंट्स को पहचानेंगे ही नहीं। कुछ बच्चे इन हालातों में खाना पीना छोड़ देते हैं। अस्पतालों को ये बातें समझने में कुछ समय लगा, लेकिन इन स्टडीज के बारे में जानने के बाद वो बच्चों को पेरेंट्स से मिलने के लिए भरपूर समय देने लगे। चौथा सबक, तीन तरह के अटैचमेंट स्टाइल्स हैं जो हमारे व्यवहार और अटैचमेंट के लिए हमारे रवैये को दर्शाते हैं। मैरी एंसवर्थ एक जानी मानी चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट है जिनका नाम आपने मनोविज्ञान की किताबों में जरूर पढ़ा होगा। एक पेरेंट और उसके बच्चे के बीच के रिश्तों को मैरी एंसवर्थ ने तीन भागों में बांटा है। अक्सर बच्चों की मां उनकी जरूरतों को पूरा करने के लिए हमेशा तैयार रहती है, तो इस अटैचमेंट को सिक्योर अटैचमेंट कहते हैं। इसमें मां अपने बच्चों की देखभाल बहुत प्यार से करती है।
ऐसे बच्चे अपनी माँ के पास होने पर सुरक्षित महसूस करते हैं और ये ज़्यादा रोते नहीं हैं और इन्हें कोई भी संतुष्ट कर सकता है। अगली अटैचमेंट स्टाइल है एम्बीवैलेंट अटैचमेंट। इसमें पलने वाले बच्चे अपनी माँ के पास नहीं होने पर रोने लगते हैं और फिर उन्हें शांत करना बहुत मुश्किल होता है। उनकी माँ कभी कभी उन पर ध्यान देती है और कभी कभी उन्हें अनदेखा कर देती है। तो ऐसे बच्चों को अपनी माँ से अलग होने पर बहुत परेशानियाँ होने लगती है। और आखिरी अटैचमेंट स्टाइल बच्चों के लिए मानसिक रूप से अच्छा नहीं है। इसे अवॉइडेंट अटैचमेंट कहते हैं, जिसमें बच्चे और उसकी माँ के बीच में बहुत कम मिलना जुलना होता है। ऐसे बच्चों की माँ उन्हें आत्मनिर्भर बनाना चाहती है। ऐसे बच्चे अपनी माँ को अक्सर अनदेखा कर देते हैं और कभी कभी बिना वजह ही गुस्सा करने लगते हैं। तो बच्चे जिस अटैचमेंट स्टाइल में पले बड़े होते हैं, उसी के निशान बड़े होने पर दिखाई देते हैं। बच्चे और उनकी माँ के बीच का रिश्ता बच्चे की ज़िंदगी के शुरुआती दिनों में ही बनता है, लेकिन ये सालों तक चलता है। पांचवा सबक, आप किसी बच्चे या पेरेंट के व्यवहार को देख करके ये बता सकते हैं कि वो किस अटैचमेंट स्टाइल में है। अब आप जानते हैं कि अटैचमेंट कितने तरीके के होते हैं, पर आप इसका पता कैसे लगाएँगे कि कोई बच्चा या पेरेंट किस अटैचमेंट स्टाइल को फॉलो कर रहे हैं? इस सवाल का जवाब देने के लिए एन्सवर्थ ने लैब में एक खेलने का रूम बनाया, जहाँ पर बच्चों को उनकी माँ के साथ बैठाया गया। शुरुआत में बच्चे खिलौनों से खेलते हैं और उनकी माँ कुर्सी पर बैठी रहती है। कुछ देर के बाद माँ को रूम से बाहर निकालकर एक अजनबी को रूम में बैठा दिया जाता है और ऐसा करने पर बच्चा रोने लगता है और अजनबी आदमी उसे शांत करने की कोशिश करता है, लेकिन बच्चा चुप नहीं होता और फिर माँ को रूम में लाया जाता है। माँ के रूम में आने पर बच्चे का बर्ताव ही उसके अटैचमेंट स्टाइल को दिखाता है। इसे स्ट्रेंज सिचुएशन कहते हैं। अगर बच्चा माँ को देखते ही कुछ देर में शांत हो जाता है तो वो सिक्योर अटैचमेंट में है। अगर बच्चा माँ को देखने पर और रोने और गुस्सा करने लगता है तो वो एम्बीवेलेंट अटैचमेंट में है। अगर बच्चा अपनी माँ के लौटने पर उसको पूरी तरह से अनदेखा कर देता है तो वो अवॉइडेंट अटैचमेंट में है। बच्चों के अलावा बड़ों के अटैचमेंट स्टाइल का पता लगाना भी ज़रूरी होता है। हम बड़ों के अटैचमेंट स्टाइल का पता बर्करी एडल्ट अटैचमेंट इंटरव्यू की मदद से लगा सकते हैं। इस इंटरव्यू में बड़ों से उनके बचपन के बारे में बहुत से सवाल किए जाते हैं, जैसे कि उनके परिवार के हालात, अपने पेरेंट्स के लिए उनकी सोच और उनके बचपन की दर्द भरी यादें। जो लोग एक पेरेंट बनने वाले हैं, उनके लिए ये इंटरव्यू बहुत मददगार साबित हो सकता है। अपने पेरेंट्स और अपने बचपन के हालात को देख करके हम अपने बच्चों के लिए अपने व्यवहार को समझ करके उसे सुधार सकते हैं। छठा सबक, बच्चों के अटैचमेंट स्टाइल पर उनके पेरेंट्स के व्यवहार का बहुत असर पड़ता है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर इन अटैचमेंट स्टाइल में इतना अंतर क्यों है? तो कुछ साइकोलॉजिस्ट इन्हें जेनेटिक मानते हैं और दूसरों के मुताबिक इसकी कुछ और भी वजह हो सकती है। एडल्ट अटैचमेंट इंटरव्यू में उन महिलाओं से सवाल किया गया जो कि माँ बनने वाली थी। तो रिसर्च में उनसे उनके बचपन के बारे में सवाल करके ये बताया गया कि उनका उनके बच्चों के साथ कैसा व्यवहार होगा। तो 75 परसेंट यानी कि पिचहत्तर प्रतिशत महिलाओं का अपने बच्चों के साथ वैसा ही व्यवहार रहा जैसा कि उनके पेरेंट्स का उनके साथ था। उनमें से एक महिला माँ बनने को लेकर के बहुत उत्सुक थी। वो जानती थी कि बच्चे को बड़ा करते वक्त उसे बहुत सी दिक्कतें होगी। वो इसे लेकर के चिंतित थी, जिसकी वजह से जब दिक्कतें आई तो वो उनके लिए तैयार थी और उसका बच्चा एक सिक्योर अटैचमेंट में पला बढ़ा। अगर हम पेरेंट्स को बच्चों की देखभाल करने के बारे में शिक्षा दे तो वो एक अच्छे पेरेंट बन सकते हैं। एक और रिसर्च में कुछ गरीब परिवारों की महिलाओं को मुफ़्त में ये शिक्षा दी गई, जिसमें उन्हें बच्चों के व्यवहार के बारे में बताया गया। गरीब परिवार की महिलाएँ अक्सर चिड़चिड़ी स्वभाव की होती है और इस रिसर्च के बाद 68 परसेंट यानी कि अड़सठ प्रतिशत महिलाओं के बच्चे सिक्योर अटैचमेंट में पाए गए, जिससे कि ये बात साबित होती है कि एक माँ को अगर शिक्षित किया जाए तो वो अपने बच्चे के साथ अपने रिश्ते को सुधार सकती है। सातवां सबक, आप अपने बचपन में जैसे रहे होंगे, अपने बच्चों के साथ आपका व्यवहार वैसा ही रहेगा। अब आपको ये बातें जान लेनी चाहिए कि एक पेरेंट होना क्या होता है। इस समय बच्चों की देखभाल को लेकर के आपके जो भी विचार है उसका असर आपके बच्चों पर पड़ सकता है। आपके बचपन के हालातों का असर भी उस पर पड़ सकता है। जो लोग अपने पेरेंट्स से संतुष्ट नहीं थे, उन लोगों ने कहा कि वो अपने बच्चों की देखभाल वैसे नहीं करेंगे, पर इनमें से ज्यादातर लोग अपने पेरेंट्स की गलतियों को नहीं समझ पाते, जिसकी वजह से वो जाने अनजाने में ही उनकी गलतियों को दोहराने लगते हैं। तो अगर आप अपने बचपन के एक्सपीरियंस को नहीं समझ पा रहे हैं तो आपको अपने बच्चों को संभालने में दिक्कतें हो सकती है। एक पेरेंट का काम है कि वो अपने बच्चों को आत्मनिर्भर बनाए ताकि वो उनके बगैर ही दुनिया देख सके। ऐसे में उन्हें अपनी भावनाओं को समझना आना चाहिए। अगर आप खुद अपनी भावनाओं को नहीं समझ पा रहे हैं तो आप अपने बच्चों को ये नहीं सिखा पाएँगे। एक अच्छा पेरेंट बनने के लिए पहले आपको खुद की भावनाओं को समझना होगा। तो कुल मिलाकर के एक बच्चे के पहले रिश्ते का असर उसके बचपन के साथ साथ उसकी अडल्ट लाइफ पर भी पड़ता है। बच्चों का उनकी माँ के साथ एक अच्छा रिश्ता होना चाहिए जिससे कि वो सुरक्षित महसूस करके दुनिया को समझ सके। तो क्या करें? बस अपने बच्चों का साथ हमेशा दीजिए। बच्चे सही या गलत की पहचान करना अपने पेरेंट्स से सीखते हैं। ऐसे में उन्हें चाहिए कि वो सुरक्षित महसूस करें, इसीलिए आप उनका हमेशा साथ दीजिए जिससे कि उन्हें लगे कि आप उनसे प्यार करते हैं और वो सुरक्षित है।